मेरी आने वाली सभी लेटेस्ट वीडियोस के लिए अभी सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल Kavita's creativity को और बेल आइकन दबाना भी ना भूलें ताकि आगे आने वाले सारे वीडियोस आपको सबसे पहले मिल पाए।
Hi everyone, welcome back to my channel. तो today is fifteenth of January और आज का vlog शुरू हो रहा है सुबह के साढ़े दस बजे से। तो जी हाँ, अभी बज रही है सुबह के साढ़े दस। तो ब्रेकफास्ट में मम्मी ने बनाने हैं आलू के पराठे, मतलब उसकी तैयारी कर दी है, मम्मी पापा ने कर लिया है ब्रेकफास्ट, तो बस हम दोनों को करना है। तो चलो फिर सबसे पहले ब्रेकफास्ट कर लेते हैं और फिर देखते हैं कि आज का दिन कैसा जाता है हमारा।
तो गाइज़ नाश्ते के लिए मम्मी ने आलू के पराठे के लिए तैयारी करके रखी थी। तो यहाँ पे आटा मला हुआ रखा है और आलू का मिक्सचर बिल्कुल तैयार है। तो बस मुझे बनाने हैं पराठे। तो सबसे पहले हम चाय बना लेते हैं। तो यहाँ पे मैं रख रही हूँ चाय और मम्मी साथ साथ ना चटनी बना रही थी, क्योंकि मेघा ने बोला कि उसको पराठे चटनी के साथ खाने हैं। तो बस मम्मी ने सोचा कि चटनी बना दूँ, तो उतनी देर में मैं चाय बना रही हूँ और अपने पराठे सेक रही हूँ। तो बस फिर अपने ये सब काम करने के बाद अपना नाश्ता इंजॉय करेंगे हम लोग। तो गाइज़ हमारा नाश्ता रेडी है। नाश्ते में है चटनी, आलू के पराठे, यमी यमी और चाय।
गाइस ये देखिए, ये वो प्रजाति के लोग हैं जो ब्रेकफास्ट बेड पे एंजॉय करते हैं, इतने खुश नसीब है ये। कैसा है?
बनाया?
मम्मी ने बनाया है।
तो गाइज़ यहाँ पे जो है मेघा का लहंगा आ गया है। तो सर हमने जो है कोरियर से लहंगा मंगाया था, तो बस वही पार्सल रिसीव कर रहे हैं हम गेट पे। तो फिर इसकी अनबॉक्सिंग करते हैं और आपको दिखाते हैं।
हम चोर हैं, हम दोनों चोरी कर रहे हैं। ये खा जाऊंगी इसको, कच्चा खा जाऊंगी, कच्चा खा जाऊंगी, सलाद में सलाद में खा जाऊंगी इसको।
तो गाइस शादी का हैशटैग जो है डिसाइड कर लिया है। तो जो हैशटैग है वो है hashtag A M in love, which means hashtag M in love. तो पहले तो मुझे समझ में नहीं आया था जब इन लोगों ने मुझे बताया था, फिर मैंने अपना <laughs> दिमाग लगाया तो मुझे लगा ओ एम इन लव, तो ये है मेघा और अतुल की शादी का हैशटैग। तो गाइस शाम को हम आए थे एक कैफ़े में, तो ये एक नंबर कैफ़े है आगरा में। एक्चुअली हम लोगों को इनविटेशन आया था, आपको पता ही जैसे कि हम इंस्टाग्राम पे बहुत एक्टिव हैं फूड ब्लॉगिंग में, तो हमें इनविटेशंस आते हैं, तो उसके लिए हमें आना था। ऑल्दो मेरी तबीयत तो बहुत अच्छी नहीं थी क्योंकि उम, कुछ प्रॉब्लम थी मेरे हाथ में, तो उस वजह से मैं आना नहीं चाह रही थी, बट हमने प्रॉमिस किया हुआ था तो हमें आना पड़ा। तो ये कैफ़े है जो मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ, और ये है यहाँ का बार एरिया, यानी मॉकटेल्स कॉकटेल्स के लिए जो एरिया है वो। और यहाँ पे हमने बहुत वैरायटी का फूड ट्राई किया, तो कुछ मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ। तो
गाइज मैंने आज का पूरा vlog आप लोगों के साथ शेयर कर दिया। मेघा का लहंगा दिल्ली से आ चुका है। एक्चुअली में सीन ये था कि हम लोग दिल्ली गए थे लहंगा लेने, आपके साथ मैंने vlog भी शेयर किया था, लेकिन हम लोगों को दिल्ली से लहंगा लेने जाना था, ऑब्वियसली ट्राई करके ही लेके आते, लेकिन जैसे जैसे कोविड के केसेस बढ़ रहे हैं तो हमको लगा कि जाना सेफ़ नहीं है, तो हमने फिर जिस जहाँ से हमने लिया था उनको रिक्वेस्ट करी कि आप हमारे को कोरियर करा दो, तो उन्होंने कोरियर कराया। अराउंड फिफ्टीन हंड्रेड रुपीज़ जो है लग गए आने में, लेकिन कोई बात नहीं, it's okay, क्योंकि जाना और रिस्क में जाना तो बहुत ही ज़्यादा मतलब सेफ़ नहीं होता हम लोगों के लिए। तो आ गया लहंगा, तो बस अब ब्लाउज़ स्टिच करवाना है उसका वेडिंग का, तो वो बस वो तो आपको कब तभी पता चलेगा कैसा लहंगा है क्या है। तो अभी के लिए यही सीन है। और आजकल यहाँ पे ठंड बहुत ज़्यादा है, मतलब मुझे तो लग रहा है कि अब दिसंबर से ज़्यादा ठंड जो है जनवरी में ही पड़ रही है। और सब कहते हैं कि मकर संक्रांति के बाद ठंड कम हो जाती है, लेकिन यहाँ तो बहुत ज़्यादा है आज। तो आज पूरे दिन हीटर के ही आगे बैठे रहे हम लोग। तो गाइज़ मैंने आप लोगों से कल ये पूछा था कि मेरे को जहाँ पे मैंने वैक्सीनेशन लगाया था वहाँ पे प्रॉब्लम ज़्यादा हो रही थी, मतलब मेरे को गांठ बन गई है और दर्द हो रहा है उसमें कंटिन्यू। तो कई लोगों ने मुझे सजेस्ट किए बहुत सारे तरीके, मतलब कुछ लगाने को, या कुछ लोगों ने कहा कि एक हफ्ते में चली जाएगी, बट सच में वो डे बाय डे बहुत ज़्यादा हो रही है। मतलब आज मुझे कल से भी ज़्यादा पेन है और मेरे को हाथ यूँ करने में भी प्रॉब्लम हो रही है और काफ़ी मोटा जो है वहाँ पे स्वेलिंग भी हो गई है। तो अब देखो क्या होता है, ये कुछ लोगों ने बोला है कि एक हफ्ते में ठीक हो जाएगा, होपफुली एक हफ्ते में ठीक हो जाए। मतलब जब मैं लगवा के आई थी वैक्सीन तो मैं पहले बहुत डर रही थी, और फिर जब मैं लगवा के आई मुझे दो एक दो दिन कुछ भी नहीं हुआ, मतलब हल्का सा पेन था, बहुत हल्का सा, तो मेरे को लगा अरे कुछ भी नहीं है। लेकिन अब तो मतलब कल से तो कंटिन्यू मेरे को बहुत ज़्यादा पेन है और आज तो मतलब बहुत ही ज़्यादा है। पता नहीं क्यों हुआ है, या तो मैं उसको दबा के सो गई हूँ, पता नहीं क्या हुआ है, I don't know. But for now आज का vlog मैंने आपके साथ शेयर कर दिया। तो फिर कल मिलते हैं नौ बजे, तब तक के लिए हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए और Kavita's creativity को देखते रहिए।